अस्सलामुअलैकुम viewers, welcome to my YouTube channel. तो आज हम बनाना सीखेंगे मटर और Mooli का salan. तो इसके लिए आप लोगों ने क्या करना है, एक देगची लेनी है और उसमें आपने प्याज और घी डाल लेना है और जब वो ब्राउन हो जाए then आपने उसके अंदर ऐड कर देना है टमाटर। जब टमाटर थोड़े से गल जाएं फिर आप लोगों ने ऐड कर देने हैं कुटा हुआ अदरक और लहसुन। और फिर जब वो पक जाए अच्छी तरह भून लें उनको। भूनने के बाद फिर आप लोगों ने अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एक दो चम्मच लाल मिर्चें ऐड करनी है और एक चम्मच हम इसके अंदर ऐड करेंगे हल्दी का। और हल्दी ऐड करने के बाद अब हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं गरम मसाला, आधा चम्मच हमने ऐड किया है। और अब हमने इसके अंदर आधा चम्मच ही धनिया ऐड कर दिए हैं और आधा चम्मच और धनिया ऐड कर दिया हमने। और अब इनको अच्छी तरह भून लेंगे मसाले को। मसाले को भूनने के बाद जब अच्छी तरह भुन जाए तो फिर हम उसके अंदर ऐड कर देंगे पहले मटर। मटर को हम ऐड करने के बाद अच्छी तरह हिलाएंगे और उसको तकरीबन पाँच से दस मिनट तक भूनेंगे। और साथ में हमने नमक नहीं ऐड किया था, नमक भी ऐड कर देंगे। और हम मटर को पहले हमने इसलिए डाला ताकि वो अच्छी तरह गल जाए, ताकि जो मटर हैं अच्छी तरह गल जाएं। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे मूलियाँ कद्दूकस की हुई। और जब आप ये मूलियाँ ऐड कर लेंगे तो आपने क्या करना है कि इनको अच्छी तरह मिक्स करना है ताकि मटर, मसाला और मूलियाँ ये बराबर इक्वल क्वांटिटी में एक साथ मिक्स हो जाएं। ठीक है, मिक्स होने के बाद आप लोगों ने इसको पकाना है पाँच से दस मिनट तक के जो मतलब कि मूलियाँ मूलियों का अपना भी पानी होता है, जब वो पक रही होती हैं तो उसमें से कुछ मूलियों के अंदर से पानी निकलता है। ठीक है, ताकि वो अच्छी तरह पानी भी निकल जाए और जो आपकी मूलियाँ हैं आप उनको अच्छी तरह भून भी लें। ठीक है, तो आपने क्या करना है, अच्छी तरह मिक्स करने के बाद इनके अंदर, इसके अंदर पानी नहीं डालना, बल्कि ऐसे ही पकने के लिए पाँच से दस मिनट रख देना है। जब ये अच्छी तरह भून जाएं तो फिर आपने क्या करना है, इनको पकाने के लिए, कच्ची कच्ची होंगी तो इनको पकाने के लिए आपने इसके अंदर कुछ पानी ऐड कर देना है। ज़्यादा क्वांटिटी में पानी नहीं ऐड करना, बस थोड़ा सा पानी ऐड करना है कि जो हमारी मूलियाँ हैं और मटर हैं ये थोड़े थोड़े कच्चे हैं और ये बस पक जाएं। ठीक है, तो हम इसके अंदर हमने पानी ऐड कर दिया है। तो अब हम इसको कुछ देर पकाएंगे और जब इसको तब तक पकाएंगे जब तक पानी खुश्क ना हो जाए। और ये हमारा पानी खुश्क हो गया था और फाइनली हमारा अब मूलियों का salan तैयार हो गया है।